नमस्ते SD kitchen and easy life में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बनाऊँगी गाजर का हलवा। इस हलवे को आप बिना मावे के, बिना मिल्क पाउडर और बिना घी के बना सकते हैं। इसका टेक्सचर बिल्कुल बाज़ार जैसा आता है। सिर्फ एक गिलास दूध से आप इस हलवे को बना सकते हैं। खाने में बहुत ही डिलीशियस बनता है। हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ दो केजी गाजर लिया है। बिल्कुल लाल वाले गाजर होने चाहिए। गाजर को मैंने अच्छे तरीके से पानी से धो लिया है और अब हम एक गाजर लेंगे, इसके नीचे वाले पार्ट को और ऊपर वाले पार्ट को थोड़ा-थोड़ा काट लेंगे और गाजर को छील लेंगे। अब इसी तरीके से हम सारे गाजर को छील लेंगे। और यहाँ पे मैंने सारे गाजर को छील लिया है। सारे गाजर को छीलने के बाद हमें गाजर को फिर से एक बार पानी में अच्छे तरीके से धो लेना है। और अब हम गाजर कद्दूकस करेंगे। देखिए, इसी तरीके से हम सारे गाजर को पहले कद्दूकस कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे गाजर को कद्दूकस कर लिया है और अब हम गैस पे एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें सारे गाजर को डाल लेंगे। सारे गाजर को डालने के बाद अब हम ढक के गाजर को पकाएँगे। थोड़ा सा गाजर सॉफ्ट हो जाए, नरम हो जाए, तब तक इसे हमें मीडियम फ्लेम पे पाँच से छः मिनट के लिए पकने देना है। पाँच से छः मिनट के बाद गाजर थोड़ा सा नरम हो गया है और अब हम गाजर को थोड़ा ऊपर नीचे कर लेंगे, थोड़ा इसे चलाएँगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा चलाने के बाद बीच में थोड़ा सा जगह बनाएँगे और यहाँ पे मैंने एक गिलास फुल क्रीम दूध लिया है, इसे डालेंगे। दूध डालने के साथ ही हम यहाँ पे हलवे में डालेंगे एक कटोरी बिल्कुल फ्रेश मलाई। और मलाई डालने के बाद आपको ना मावे की ज़रूरत है और ना ही घी डालने की ज़रूरत है। इससे हलवे का टेक्सचर बिल्कुल बाज़ार जैसा हो जाता है। तो इसे हम हलवे में थोड़ा सा मिक्स करेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे ढक के पाँच से छः मिनट के लिए पकने देंगे। बीच-बीच में हम हलवे को चलाते रहेंगे। तो एक बार हलवे को अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें दूध मलाई अच्छे से मिक्स हो जाए और जितना कम आंच पे आप हलवे को पकाएंगे हलवे का टेस्ट उतना ही लाजवाब आएगा। तो बहुत ही कम आंच पे हम हलवे को पकाएंगे ताकि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आए। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद एक बार हम ढक के फिर से इसे दूध के सूख जाने तक हम पकाएंगे।
हलवे को एक बार फिर से चेक करेंगे और यहाँ आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक दूध सूख चुका है। तो एक बार हम हलवे को अच्छे से चला लेंगे। और अब हम हलवे में डालेंगे चीनी। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग आप चीनी डाल लीजिए। एक छोटी कटोरी मैं यहाँ पे चीनी डालूँगी और इसे हलवे में अच्छे से मिक्स करूँगी। चीनी डालने के बाद हलवा थोड़ा पतला हो जाएगा तो इसे हमें खुले में ही पकाना है। तो चीनी को पहले हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं चीनी मिलाने के बाद हलवा एकदम पतला हो गया है। हलवे को अब हम खुले में ही पकने देंगे। हलवे का सारा पानी सूख जाए तब तक हम हलवे को पकाएँगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं चीनी का पानी लगभग सूख चुका है और अब इसमें मैं डालूँगी दो से तीन चम्मच घी। घी को आप स्किप कर सकते हैं क्योंकि मलाई डालने के बाद घी डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हमारे यहाँ हलवे को थोड़ा सा घी में पसंद किया जाता है, इसलिए मैं डाल रही हूँ। और यहाँ पे बारीक कटा हुआ थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स है और एक छोटी चम्मच यहाँ पे इलायची पाउडर है और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और अब हम हलवे को ढकेंगे और ढक के मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद यहाँ पे हमारा हलवा बन के तैयार हो गया है। हलवे में से घी अलग होने लगा है। बिना मावे के ये हमारा बहुत ही डिलीशियस हलवा बन के तैयार हो चुका है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और अब हम बिल्कुल बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट से हलवे की गार्निशिंग करेंगे और हलवे को गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप भी इस गाजर के हलवे को ज़रूर ट्राई कीजिए। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।